कि दोस्तों आपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबा दें क्यूंकि हम लागते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी क्यों आपके इस मशीन के अंदर आपको बताना चाहूं कि दो यूनिट्स होती है एक ये जो यूनिट है ये मैं आपको सबको बताता हूं ये कंट्रोल यूनिट होती है कंट्रोल यूनिट के अंदर वोट इखटे किये जाते हैं जो दूसरी यूनिट होती है इसको बैलेट यूनिट कहा जाता है बहुत सा पार्टी के सामने वाला हम बटन दबाते हैं और वोटर को दिल में ऐसा यकीन होता है कि मेरी वोट उस पार्टी को चली गए तो जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि इसके दो यूनिट्स हैं ये जो यूनिट होती है अगर आप वोट डालने कभी भी जाएंगे तो ये वाली यूनिट हमेशा प्रिसाइडिंग आफिसर के पास होती है मतलब जो अफसर बोट डलवाता है उसके पास होती है करीब पांच मीटर दूर यानि वहाँ पे रखी होती है और ये वाली जो यूनिट होती है ये गत्ते के डबे के अंदर रखी होती है जहाँ पे व यह मशीन मैंने आउन की आप इसका डिस्प्ले पर थोड़ा अब जो प्रिसाइडिंग ओफिसर होता है यह बटन दबाता है इसका मतलब यह मशीन वोट डालने के लिए तयार है और जो पहला आया आप इसके दिखाईए जो पहला वोटर आया उसने जाड़ू पर बटन दबाया तो इस वक्त आम आदमी पार्टी की एक वोट हो गए दूसरा वोटर आया उसने हाथी के आगे बटन दबाया हाथी के आगे वाला लाल बटन दबा मशीन में आवाज आई वोटर को लगा मेरा बोट जो है वो हाथी पर चला गया तीसरा वोटर आया उसने बीजेपी के आगे वाला बटन दबाया लाइट जली आवाज आई बीजेपी को वोट चला गया चौथा वोटर आया उसने हाथ पर बटन दबाया पांचवा वोटर आया उसने साइकल पर बटन दबाया आप लोगों के सामने मैंने पांचवा पार्टियों को एक-एक वोट दी तो आप मेरी सहुलियत के लिए ताकि मुझे ऐसा लगे कि आप लोगों को यकीन हो रहा है कि क कितने वोट पड़े, बहुझें समाजबादी को तो नायदी जमता पर्टी में कितने पड़े, इंडियान नेशनल कॉंग्रेस को, समाजबादी पर्टी को, इसी तरीके से एक एक मोट मैं और डाल लेता हूँ, और एक mock test है जैसे सुबह सुबह दिखाए जाता है कि यह machine बिल्कुल ठीक है वो आपको करके दिखाता हूँ और आप जैसे कि mock test में सुबह सुबह सबको दिखाए जाता है कि भाई सा मैं counting करके दिखाऊंगा आपको टोटल वोट दस पास ले केंड़ेट चार को दो वोट केंड़ेट पांच को दो वोट केंड़ेट छे को जीरो वोट केंड़ेट साथ को जीरो वोट केंड़ेट आठ को जीरो वोट केंड़ेट नो को जीरो वोट केंड़ेट दस को जीरो वोट केंड़ेट ग्यारा को जीरो और अब मैं इस मशीन को दुबारा से खाली कर दूँगा, एक बार और दिखा दूँ, मैं एक बार और दुबारा दिखा दूँ, और अब सुबह के आठ बज गए हैं, असली वाली पोलिंग शुरू हो गई है, जिसके अंदर असली वोटर अब मशीन के पास आएगा और अप तो यह एक वोट जाड़ू पर पढ़ गया, नहीं दिख रहे हैं, नहीं को दिखेगा, उसके भी कुछ है नहीं, डिस्क्ले आएगा नहीं, अब दूसरा वोटर आया, कमरे के अंदर गुसा, प्रिसाइडिंग ओफिसर ने वोटिंग शुरू करी, दूसरा वोट, हाथी प पर एक वोट और हाथी पर एक वोट, तीसरा वोटर आया, उसने कमल पर वोट डाला, तो अभी तीनों पार्टियों को एक एक वोट, चौथा वोटर आया, उसने हाथ पर बटन दबाया, चारों पार्टियों को एक एक वोट, पांचवा वोटर आया, उसने समाजवादी प कि उस दिन जिस वक्त वोटिंग चल रही है उसी वक्त आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको इन पाँच लोगों में से किसको जिताना है यह हम आपको बताना चाहते हैं कि इसके सीक्रेट कोड है जिस पार्टी के पास है वो उस सीक्रेट कोड को इस मशीन के अंदर दाखिल करके अपनी पार्टी को जिता सकता यह जो है यह सीक्रेट कोड है जो हमने पता कि इस मशीन के अंदर यह हमारे सीक्रेट कोड से अगर आपको आम आदमी पार्टी को दस बज़े तै कर लिया आपन आप दस बज़े के बाद डलेंगे, वो सीधा जाड़ू पर डलेंगे, तो आप यह code ला लेंगे इसके अंदर, 123412, अगर आपने तैक कर लिया कि सरकार तो BJP की है, तो code भी BJP वालों को पता है, और अगर आपने 10 बज़े तैक कर लिया है कि अब आपको BJP को जिताना है, और अब जो जो वोट इस बूत के अंदर डलेगी बटन चाहे कोई भी दब है वो वोट सिर्फ और सिर्फ कमल पर जाएगी तो उसका कोड है 123414 हो सकता है कई बार BJP का कंड़ेट पाचवे नंबर के हो किसी और कॉंस्टिवेंसी में किसी में 30 नंबर के हो किसी में 7 नंबर के हो तो आप हर कॉंस्टिवेंसी के लिए अलग कोड डालेगे कैसे हम चाहे कि आप जितने भी वोट दस बजे के बार डले वो सारे के सारे BJP पर जाए तो एक बोटर आया उसने अपना नाम दिया परची दी उसकी मशीन को एक्टिवेट कराया गया और अब उसने अपना वोट डाला और वोट डालते ही जैसे ही अवाज है उसी दौरान उसने सिक्रेट कोड डाल दिया मैं आपको दिखाऊंगा कैसे डालते है अब जब वोट पड़ता है तो आपका जब वोटर डालता है तो उसके चारों तरफ एक गत्ता होगा और उसका हाथ लगबग वहीं के होता है लोग सेर्फ आवाज सुनते हैं और सोचते हैं कि पतानी इसने क्या क्या नी किया या वोट देख रहा है अपनी जिस वक्त वो आवाज हुई उस गत्ते के पीछे उसने वो सिक्रेट कोट दबा दिया और किसी को कानों कान नहीं पदा चला कि कब वो कोट दबा के कमरे से बाहर चला गया ये हमारी वोटिंग थी जो असली में वोटिंग दी गई थी आमादमी पार्टी के दो वोट बीएसपी के दो वोट बीजेटी के तीम वोट कांगरेस के दो वोट और सपा के दो वोट अब हम ये माल लेते हैं कि 10 वजे के बाद हम अपने उधारन के लिए मालने के 10 वजे के बाद 10 वोटर और है और दसों वोटरों ने अपनी वोट जाड़ू पर डाले और हम देखेंगे कि आखरी में रिजल्ट क्या होगा उसको भे आप सब के सामने डिमोंस्ट्रेट करूंगा तो अब जो अगला वोटर आया उसके लिए मशीन खोली गई उसने ये जाड़ू पर बटन दबाया एक वोट फिर मशीन खोली गई जाड़ू पर बटन दबाया किते होगे दो पहले थे दो ये होगे किते होगे चार वोट फिर मशीन दबाई एक और वोट डाला, किते होगे, पांच वोट, आम आदमी पाट किते होगे, पांच वोट, बीजेपी के किते थे, तीन, अब फिर बटन दबाया, अब फिर जाड़ू पे बाया, बीजेपी के किते थे, जाड़ू पे किते होगे, छे, फिर एक वोटर आया और उससे फिर जा जाडू के कितने होगे? फिर एक बोटर आया, फिर जाडू पटाई, बीजेपी के तीन, जाडू के आठ, फिर एक बोटर आया और उसने भी जाडू चलाई, कितने होगे जाडू के? नौ, बीजेपी के कितने है? फिर बोटर आया और उसने भी जाडू चलाई, बीजेपी के तीन झाड़ू के दस अब माल लेते हैं कि BJP को तीन वोट पड़े जाड़ू को दस पड़े बाकि सब को दो दो पड़े अब जो असली गिंती हो गए वो ये हो गई कि जाड़ू के दस हो गए दस दो स only तीन स Also अब ये वो मत करना है जो असली में वोट डाले गए थी टेंडर वोट थे जो असलियत में वोट इस मशीन के अंदर दाखिल कराने की कोशिश की गई तो अब जब 26 तारीक को वोटिंग की काउंटिंग शुरू होगी तो आपके काउंटिंग एजेंट आएंगे आपके कैंडियेट आएंगे वो दुबारा स अपनी सील को देखेंगे कि जी सील तो ठीक है और उनके सामने काउंटिंग शुरू होगी तो मैं आपको वो काउंटिंग दिखाता हूँ जो आखरी दिन काउंटिंग डे वाले दिन जब बखसा खुलेगा तब किसको कितनी वोट मिलेगी तो केंड़ेट वन जो है वो आम टोटल वोट उन्निस पहले केंड़ेट को दो दूसरे को दो तीसरे को ग्यारा मुबारक को सिसाजी चोसे को दो पांचवे को दो अच्छा अधर जी तो मैं सब लोगों की जानकारी के लिए यह आपके आगे दो पिक्चर रख रहा हूँ कि यह जो मेरे हाथ में इधार है गुलाबी वाला वो वोट है जो प्रजातंत्र के अंदर आस्था रखने वाला गरीब आदमी जो यह जो फरजी वाड़ा यह जो रिगेंग है यह जो गड़वड़ी है उस गड़वड़ी को आप में से कोई आदमी कभी नहीं पकड़ पाया और ना पकड़ पाओगे और जब काउंटिंग हुई और जब काउंटिंग हुई तो इज नीले वाला जो मैंने रखा है उसके अंदर आया कि आम आदमी पार्टी को दो वोट मिले